सर, एक क्वेस्टिन मेरा है ग्रीटिंग सर, मेरा नाम सुचित्रा प्रधान है मैं एक एक्स आईएस ओफिसर हूँ यहाँ इस अकैडमी में मैं आपकी दो बैज जूनियर थी मैं मीडिया से नहीं हूँ लेकिन इस अकैडमी की पास आउट और देश की नागरिक होने के नाते एक चोटी सी बात मैं आप सभी के सामने रखना चाहती हूँ with your due permission sir हम सब जब यहाँ आते हैं इस अकैडमी में तो एक कच्ची मिट्टी की तरह होते हैं हमको गढने का काम अकैडमी करती है इस गढ़े जाने की प्रक्रिया में हम कई बार तूटते हैं लेकिन हमारी हिम्मत कभी नहीं तूटती सर आपको याद होगा जब हमारी ट्रेनिंग चल रही थी तब हमारे साथ का एक ओटी उसका हाथ फ्रैक्चर हो गया था तब सारे कैड्स ने एक परिवार समान उसकी हेल्प करी थी अड्मिनिस्ट्रेशन ने भी उसके तरफ लीनियंट बरताब रखा था अगर तब हम सबने मिलकर उसकी हेल्प नहीं करी होती तो आज वो ओटी जिस पुजिशन पे है या देश की प्रोग्रिस में उसने जितना भी कॉंट्रिबूशन किया है वो नहीं होता आप उसे जानते हैं क्योंकि वो ओटी आप थे सर कैड्स का मोटो हम असमी योध्धा हम यहां योध्धा बनते हैं लेकिन योध्धा कभी अकेले लड़ा ही नहीं रड़ते वो कभी योध्ध में अकेले नहीं होते अगर आज किसी भी स्टूडेंट में इतनी शमता है कि वो यहां अड्मिशन पा सकती है तो उसे संभालना या उसकी मिस्टेक्स पे उसे गाइड करना यह हमारे ट्यूटी है काव्या बंसर एक ओटी है जिसकी ट्रेनिंग का एक एहम हिस्सा है मानसिक ट्रेनिंग भी है सर उसको ओटी से एक ओफिसर बनाने की जिम्मेदारी है सिर्फ आपकी हैं सिर्फ आपकी You also were emotionally tormented but then everyone rallied around you and helped you Everyone took care of you sir मेरे पती मानने उद्य प्रधान जी भी यही चाहते हैं कि बसंत खेड़ी जैसे important project पे ऐसी ही उज्वलाओं को जाने का मौका दिया जाए क्यों मंत्री जी क्यों मंत्री जाए